Ludhiana पहुंचे Punjab के उप मुख्यमंत्री Sukhbir Singh Badal ने पुलिस महकमे के लिए कई सौगातें दी हैं। साथ ही डिप्टी सीएम ने कहा है कि पुलिस के आधुनिकीकरण का काम सफलता से आगे बढ़ रहा है।
लुधियाना में पुलिस के काफिले में 150 गाड़ियां शामिल करने का सिलसिला शुरू हो गया है, जिसमें से 70 गाड़ियों को डिप्टी सीएम Sukhbir Singh Badal ने हरी झंडी दिखाई। वहीं इस मौके पर उप मुख्यमंत्री ने कहा कि सूबे की पुलिस को मॉडर्नाइज करने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, जिसका फायदा सूबे की जनता को मिलेगा।
ਆਪਣੀ ਪੁਲਿਸ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮਾਡਰਨਾਈਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਐਂਡ ਬੜੀ ਸਕਸੈਸਫੁਲੀ ਅੱਗੇ ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਹੋ ਰਹੇ ਆ।
उधर इस मौके पर Punjab के डीजीपी सुरेश अरोड़ा भी मौजूद रहे। उन्होंने मीडिया से मुखातिब होते हुए बताया कि सूबे में क्राइम के आंकड़ों में गिरावट आई है। उन्होंने राज्य में सक्रिय अपराध गिरोह पर शिकंजा कसने के लिए एसटीएफ फोर्स का भी जिक्र किया।
ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਸਪੌਂਸ ਸਿਸਟਮ ਹੋਏਗਾ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕ੍ਰਾਈਮ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਪਰਪਸ ਬੇਸਿਕਲੀ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੈ। This is in addition to our motorcycles PCRs, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਖੈਰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਜਾਣਗੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਲਰੇਡੀ ਹੈਗੇ, ਤੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਐਕਸਟਰਾ ਦਿੱਤੇ।
डीजीपी को उम्मीद है कि पकोका बनने के बाद संगठित अपराध पर नकेल कसने में कामयाबी मिलेगी। Bureau report, Zee Media, Ludhiana.